नमस्कार, मेरा नाम है अंकुर गुर्जर और आप देख रहे हैं Satya Hindi डॉट कॉम। जब किसी देश का प्रधानमंत्री दूसरे देश के दौरे पर होता है तो उस देश का कोई मंत्री या अधिकारी उनको लेने के लिए एयरपोर्ट पहुंचता है, और जब देश आने वाले मेहमान खास होता है तो उसको लेने के लिए प्रोटोकॉल तोड़कर स्वयं देश का प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति भी जाता है। और इससे यह भी पता चलता है कि हम किसी देश के लिए कितने महत्वपूर्ण हैं। आप सोच रहे होंगे ये सब मैं आपको क्यों बता रहा हूं। दरअसल पाकिस्तान के प्रधानमंत्री इमरान खान अभी अमेरिका दौरे पर हैं, लेकिन अमेरिका में पैर रखते ही उनकी फजीहत हो गई है। इमरान खान को एयरपोर्ट पर लेने के लिए अमेरिका का मंत्री तो दूर कोई अमेरिकी अधिकारी तक नहीं पहुंचा। उनका स्वागत पहले से ही अमेरिका में मौजूद पाक विदेश मंत्री शाह महमूद कुरैशी और राजदूत असद मजीद खान ने किया। बस रस्म अदायगी के लिए अमेरिकी प्रोटोकॉल ऑफिसर ही मौजूद थी। बेइज्जती की हद तो तब हो गई जब इमरान खान को अपने ही अधिकारियों और बस एक प्रोटोकॉल ऑफिसर के साथ मेट्रो की यात्रा कर अपने राजदूत के आवास तक जाना पड़ा। इमरान खान किसी होटल के बजाय अपने राजदूत के यहाँ ही ठहरे। वह विशेष विमान के बजाय कतर एयरवेज की सामान्य उड़ान से यहाँ पहुंचे थे। आगे के कार्यक्रम में इमरान खान अमेरिकी राष्ट्रपति डोनाल्ड ट्रंप से मुलाकात करेंगे। मंगलवार को अमेरिकी विदेश मंत्री माइक पोम्पियो उनसे मिलेंगे। इसके अलावा वह अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष आईएमएफ के कार्यकारी प्रमुख डेविड लिप्टन और विश्व बैंक के अध्यक्ष डेविड मालपास से भी मुलाकात करेंगे। इमरान खान ने अमेरिका जाते जाते आतंकी संगठन जमात-उद-दावा के सरगना हाफिज सईद को जेल में डाल दिया था, जिससे उनको ट्रंप से बात करने की हिम्मत मिल सके। लेकिन खान के यहां पहुंचने से पहले ट्रंप प्रशासन के एक शीर्ष अधिकारी ने कहा कि पाकिस्तान जब तक अपने यहां आतंकवादियों के खिलाफ निर्णायक कार्रवाई नहीं करता, उसे सैन्य सहायता निलंबित करने की अमेरिकी नीति जारी रहेगी। वहीं इमरान खान के अमेरिकी दौरे को लेकर बलोच, सिंधी और मुहाजिर समेत पाकिस्तान के कई धार्मिक अल्पसंख्यक समुदाय विरोध प्रदर्शन भी कर रहे हैं। इन समुदायों ने व्हाइट हाउस और कैपिटल हिल एरिना के सामने भी विरोध करने की योजना बनाई। दरअसल पाकिस्तानी सरकार पर हमेशा से ही बलोच और सिंधी समाज के खिलाफ अत्याचार करने के आरोप लगते रहे हैं। हालांकि अमेरिका में पाकिस्तान के पूर्व राजदूत हुसैन हक्कानी ने इमरान खान के इस दौरे को कमजोर करार दिया। उन्होंने कहा कि इमरान खान के पास वादा करने के लिए ऐसा कुछ नहीं है जो उसने पहले नहीं किया हो, वो वही पुराना माल फिर से बेचेंगे। इस बीच लोग इमरान खान का स्वागत नहीं होने पर जमकर चटकारे ले रहे हैं। सोशल मीडिया पर उनको लेकर खूब मजाकिया कमेंट किए जा रहे हैं। एक ट्विटर यूजर ने लिखा, पाकिस्तान ने क्रिकेट विश्व कप में अच्छा प्रदर्शन नहीं किया, यह उसी की सजा है। वहीं एक ट्रोलर ने मीम बनाते हुए welcome film के एक फोटो पर लिखा है कि सह लेंगे थोड़ा। इमरान खान पर चटकारे लेने में हिंदी कवि और पूर्व आप नेता कुमार विश्वास भी पीछे नहीं रहे। उन्होंने कहा कि खैरात में हथियार और डॉलर मिलते हैं, इमरान खान साहब खैरात में इज्जत नहीं मिलती, वो कमानी पड़ती है।
लेकिन जम्मू कश्मीर के पूर्व मुख्यमंत्री और नेशनल कॉन्फ्रेंस पार्टी के नेता उमर अब्दुल्ला ने imran khan का बचाव किया है। अब्दुल्ला ने अपने एक ट्वीट में लिखा, उन्होंने अपने देश के पैसे को बचा लिया जिसे खर्च करने की आवश्यकता नहीं थी। उन्होंने किसी चीज का घमंड नहीं किया जैसे ज्यादातर नेता करते हैं। मुझे बताइए कि ऐसा करना बुरी बात क्यों है? ये imran khan के बजाय अमेरिका के नकारात्मक पहलू को उजागर करता है। आज की वीडियो में बस इतना ही। बाकी की खबरों के लिए बने रहिए satya hindi डॉट कॉम के साथ।
satya hindi के और वीडियोस को देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और सीधे नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएँ।